Hello everyone, welcome to our YouTube channel Akanksha GS Hub. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे जियोग्राफी का हमारा सेकंड चैप्टर। हम क्लास सिक्स का एनसीईआरटी कवर कर रहे हैं। इसमें हम पूरा पहले कवर करेंगे इस चैप्टर को, फिर चैप्टर वाइज क्वेश्चंस देखेंगे जो सीटेट में आए हुए। पहला चैप्टर में तो मैंने क्वेश्चंस नहीं कराए थे, बाकी मैं आपको हिस्ट्री का तो करा ही रही हूँ। उसके बाद से इसमें हम क्वेश्चंस देखेंगे चैप्टर वाइज, जो जो भी क्वेश्चंस आए हुए उसको हम कंप्लीट करेंगे। तो वीडियोज़ पसंद आए तो ज़रूर पहले एक बार वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, कॉमेंट करिएगा ज़रूर से, और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो फिर शुरू करते हैं। देखिए पहला चैप्टर है इसका, जो हमारा ये दूसरा वाला चैप्टर है या फिर जो भी, इसका नाम है ग्लोब अक्षांश एवं देशांतर। हम इसको देखते हैं। पिछले अध्याय देखो, पिछला जो मतलब हमारा फर्स्ट चैप्टर था, हम पढ़ चुके हैं कि हमारी पृथ्वी गोलाकार नहीं है। देखो हमारी पृथ्वी जो है वो गोली नहीं है, सर्कल शेप नहीं है, उसका जियोड शेप है। ये उत्तर एवं दक्षिण ध्रुव पर थोड़ी चपटी है, याद रखिएगा। आपसे देखो ऐसे क्वेश्चन पूछेगा, उत्तर और दक्षिण ध्रुव, जैसे हमारे ये नॉर्थ हो गया उत्तर और ये साउथ, इस पे क्या है, ये थोड़ी चपटी है तथा मध्य में थोड़ी उभरी हुई है। मध्य मतलब यानी बीच में जो है थोड़ी सी उभरी हुई है। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि आप कैसे, मतलब कि पृथ्वी अब कैसी दिखाई देती है? देखो बचपन से हमें यही सिखाया जाता था पृथ्वी हमारी गोल है, हमें यही पता था पृथ्वी हमारी गोल है, लेकिन पृथ्वी हमारी जियोड शेप की है, याद रखिएगा। तो अब हम समझ सकते हैं ना कैसा है। इस संबंध में जानकारी प्राप्त करने के लिए आपने अपनी कक्षा में सावधानी पूर्वक ग्लोब को देखिए। ग्लोब जो है उसको हमने बहुत बार देखा है, ये आप देख लीजिए, ग्लोब ग्लोब है, ये अपने अक्ष पे झुका हुआ है, ये इसका अक्ष है, ठीक है। इसको देखिए, ग्लोब पृथ्वी का एक लघु रूप है। देखो ग्लोब क्या है, पृथ्वी का लघु रूप में से एक वास्तविक प्रतिरूप है। पृथ्वी के लघु रूप का एक वास्तविक प्रतिरूप है। ग्लोब विभिन्न आकार और प्रकार के हो सकते हैं। ग्लोब जो है ना, ये विभिन्न आकार और प्रकार के हो सकते हैं। बड़े ग्लोब जो आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान नहीं ले जाए जा सकते, पॉकेट में रखने योग्य जो छोटे ग्लोब तथा गुब्बारे जैसे ग्लोब जिनमें हवा भी भरी जा सकती है एवं आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाया जा सकता है। ग्लोब स्थिर नहीं होते, ग्लोब जो है ना वो स्थिर नहीं होते। इसे उसी प्रकार घुमाया जा सकता है जैसे जैसे कुम्हार का पहिया, उसको इसको क्या करते हैं, इस प्रकार हम घुमाते हैं जैसे कुम्हार का पहिया, जैसे लट्टू घुमाता है, जैसे वो लट्टू घुमाते हैं हमने देखा है ना, उस तरह से। ग्लोब पर देश, महाद्वीप तथा महासागरों को उनके सही आकार में दिखाया गया है, मतलब कि दिखाया गया है कहाँ पे कौन सा महाद्वीप है, कहाँ पे कौन सा महासागर है, कौन, कौन से देश हैं, ग्लोब पर दिखाया गया है। पृथ्वी के समान किसी गोले पर किसी बिंदु की स्थिति का वर्णन करना कठिन है। देखो पृथ्वी के समान किसी गोले पर किसी बिंदु का स्थिति का वर्णन करना कठिन है, लेकिन फिर अब ये प्रश्न उठता है ना कि हम इस आ, किसी स्थान की स्थिति कैसे बताई जा सकती है। इसके लिए हम कुछ बिंदुओं एवं रेखाओं के संदर्भ की आवश्यकता होती है। अब देखो नॉर्मल हम अगर सोचे पूरा ग्लोब है जो हमारा ये छोटा सा, इसमें पूरा हम पृथ्वी ला के रख दे तो ऐसा नहीं होगा, लेकिन एक इसका वास्तविक प्रतिरूप है, वास्तविक प्रतिरूप है। इसके लिए मतलब कि कई बिंदु, कुछ बिंदु हो गए, रेखाएं हो गई, इसके मतलब आवश्यकता जितनी होती थी नीड्स, उसके अकॉर्डिंग इसको बनाया गया है। आप देखेंगे कि एक सुई ग्लोब में झुकी हुई है, हुई जो देखो अभी हमने देखा एक सुई जो है वो ग्लोब में झुकी हुई है, इस अवस्था में स्थित होती है जिसे अक्ष कहा जाता है, जिसको क्या बोलते हैं हम लोग, अक्ष कहते हैं। ग्लोब पर वे दो बिंदु जिनसे होकर सुई गुजरती है, ग्लोब पर वे दो बिंदु जिनसे होकर सुई गुजरती है उत्तर तथा दक्षिण ध्रुव है। वो क्या है, उत्तर तथा दक्षिण ध्रुव है, याद रखिएगा। ग्लोब को इस सुई के चारों ओर पृथ्वी की भांति पश्चिम से पूर्व की ओर घुमाया जाता है। देखो ये आपसे पूछ लेगा, ग्लोब को सुई की, सुई की भांति चारों तरफ किस तरफ से घुमाया जाता है, पश्चिम से लेके पूर्व तक, वेस्ट टू ईस्ट इसको रोटेट किया जाता है। लेकिन याद रखिए इन दोनों में एक अंतर है। इन दोनों में क्या अंतर है, पृथ्वी पर वास्तव में ऐसी कोई सुई नहीं। पृथ्वी पे देखो हमारी कोई ऐसी सुई तो है नहीं जो ऐसे बांट रही है हमारी पृथ्वी को, ये अपने अक्ष पर चारों ओर घूमती है जो एक काल्पनिक रेखा, इसको हम एज्यूम कर रहे हैं ना, ये काल्पनिक रेखा है। क्या है, काल्पनिक रेखा। एक काल्पनिक रेखा भी ग्लोब को दो बराबर भागों में बांटती है। एक काल्पनिक रेखा जो होती है ना, ग्लोब को दो बराबर भागों में बांटती है। ये देखो जैसे हमारा ये ग्लोब हो गया और एक काल्पनिक रेखा हो गई, इस तरह से ये वाली जो है ये इसको बांटती है, दो बराबर भागों में बांट रही है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, विषुवत वृत्त। देखो इसको हम विषुवत वृत्त कहते हैं, जीरो लाइन बोल देते हैं कभी कभी हम इसको, और इक्वेटर इसका नाम भी है, विषुवत इक्वेटर इसको हम लोग बोलते हैं। देखो ये हमारा विषुवत वृत्त है, विषुवत वृत्त को याद रखिएगा। ये ग्लोब को दो भागों में बांट रही है, आपसे ये भी पूछ सकता है पृथ्वी को दो भागों में कौन बांट रहा है, तो ये है हमारा जो विषुवत वृत्त, इक्वेटर लाइन जो है हमारी ये है। पृथ्वी के उत्तर में स्थित में आधे भाग को उत्तरी गोलार्ध। देखो पृथ्वी के उत्तर में, जैसे अब पृथ्वी का ये भाग हो गया, ये हमारा जो उत्तर का, उत्तर का हो गया, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको उत्तरी गोलार्ध बोलते हैं, उत्तर के उत्तरी गोलार्ध ही बोलेंगे। और नीचे जो है दक्षिण वाला, इसको दक्षिण वाले भाग को हम क्या बोलेंगे, दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं। तो इस तरह से बात समझिएगा मैप से, ये साउथ हो गया हमारा नॉर्थ, इसको उत्तरी गोलार्ध, इसको दक्षिणी गोलार्ध कहा जाता है। ये दोनों बराबर के आधे भाग होते हैं, मतलब ये दोनों जो होते हैं ना, ये बराबर के आधे भाग होते हैं। इस प्रकार विषुवत वृत्त पृथ्वी पर एक काल्पनिक वृत्त बनाती है। इस प्रकार जो हमारी विषुवत वृत्त होती है, हमारी जो लाइन है ये, ये इक्वेटर लाइन, ये क्या करती है, ये काल्पनिक वृत्त बनाती है। ये पृथ्वी पर विभिन्न स्थानों की स्थिति बताने का सबसे महत्वपूर्ण संदर्भ बिंदु है। विषुवत वृत्त से ध्रुवों तक की स्थिति सभी समांतर वृत्तों को अक्षांश या समांतर रेखाएं कहा जाता है। अक्षांशों को अंश में मापा जाता है, याद रखिएगा, अक्षांशों को किसमें मापा जाता है, अंश में मापा जाता है। अब विषुवत वृत्त, विषुवत वृत्त शून्य अंश अक्षांश को दर्शाती है। विषुवत वृत्त जो है ना शून्य अंश अक्षांश को दर्शाती है। ये जो है ना ये जीरो डिग्री है, ये याद रखिएगा, मैं आपको अभी पहले ही बता दी हूँ, ये जीरो डिग्री है, तो शून्य अंश जो है अक्षांश को दर्शाती है। चूंकि विषुवत वृत्त से दोनों तरफ ध्रुवों के बीच की दूरी पृथ्वी के चारों ओर के वृत्त का एक चौथाई, अतः इसका माप 360 अंश का एक बटा चार यानी नब्बे अंश है, नब्बे अंश जिसको हम नब्बे डिग्री बोलते हैं। इस प्रकार नब्बे अंश उत्तरी अक्षांश और उत्तर ध्रुव को दर्शाता है तथा नब्बे अंश दक्षिणी अक्षांश दक्षिणी ध्रुव को दर्शाता है। ये ये इसको याद रखिए, फिगर को याद रखिएगा। अगर आप फिगर से समझोगे तो नहीं, मतलब कि भूलोगे नहीं। अभी मैं आपको क्वेश्चंस भी करा दूंगी तो आपका पूरा क्लियर हो जाएगा। इस प्रकार विषुवत वृत्त के उत्तर की सभी समांतर रेखाओं को उत्तरी अक्षांश कहा जाता है तथा विषुवत वृत्त के दक्षिणी में स्थित सभी समांतर रेखाओं को दक्षिणी अक्षांश कहा जाता है।
नॉर्मल वे में याद रखिएगा, उत्तर की सभी समांतर रेखाओं को उत्तरी अक्षांश कहा जाता है और विषुवत वृत्त के दक्षिणी में स्थित सभी समांतर रेखाओं को जो दक्षिण में है, सॉरी, उसको दक्षिणी अक्षांश कहा जाता है। इसलिए प्रत्येक अक्षांश के मान के साथ उसकी दिशा यानी उत्तर या दक्षिण को भी लिखा जाता है। जैसे देखो, जैसे अब मान लो ये हमारा हो गया, ये दिशा है, तो उसके अक्षांश के साथ उसका दिशा भी तो लिखा जाएगा, वरना हमें क्या पता चलेगा कौन सी दिशा का है। समानता इसे उत्तर, देखो नॉर्मल हम ऐसे उत्तर लिख लेते हैं, दक्षिण को हम ऐसे मतलब डॉट लगा देते हैं, अच्छे से व्यक्त करते हैं। उदाहरण के लिए महाराष्ट्र में चंद्रपुर एवं ब्राजील में जो है बेलो होरिजोंटे, इसको याद रखिएगा। इसके बारे में इसका क्या नाम है, बेलो होरिजोटे, ये कहाँ पे है, ब्राजील में। दोनों एक ही अक्षांश बीस, बीस डिग्री अंश पर स्थित है। जब महाराष्ट्र का चंद्रपुरा और ब्राजील का बेलो होरिजोटे, ये एक ही अक्षांश मतलब कि 20 डिग्री जो है इसी पे स्थित है। लेकिन चंद्रपुर जो है विषुवत वृत्त के 20 अंश उत्तर में है। ये कहाँ पे है, देखो इस तरह से याद रखिएगा। चंद्रपुर ये हमारा एम एस जो हो गया, ये कहाँ पे है, 20 डिग्री कहाँ पे है, उत्तर में है, उत्तर में स्थित है। अभी वही बेलो होरिजोंटे विषुवत वृत्त के पूछेंगे कहाँ पे, ये 20 डिग्री, देखो डिग्री सेम है, सेम डिग्री हो सकती है, लेकिन हम इसको कैसे बताएंगे कौन सी दिशा में है, तो ये दक्षिण में स्थित है, तो ये दक्षिण में स्थित है। तो इस तरह से हम याद रखिएगा। चित्र दो, टू पॉइंट टू से ये स्पष्ट हो गया। टू पॉइंट टू जो चित्र हमारा था ये वाला था जो देखिए ये स्पष्ट, इससे स्पष्ट हो गया है इसके बारे में। अब और आगे देखते हैं हम लोग। एक चीज और याद रखिएगा, जैसे जैसे हम विषुवत वृत्त से दूर जाते हैं ना, अक्षांशों का आकार जो होता है ना वो घटता जाता है। जैसे जैसे हम विषुवत वृत्त से दूर जाएंगे, जैसे ये हमारा हो गया विषुवत वृत्त, इससे हम जैसे जैसे दूर जा रहे हैं, ऐसे ऐसे दूर जा रहे हैं ना, तो अक्षांशों का आकार जो है ये घटता जा रहा है। अब देखो इस चित्र को आप देख लीजिएगा जरूर से, महत्वपूर्ण अक्षांश एवं ताप कटिबंध। देखो ये उत्तर ध्रुव हो गया, ये हमारा दक्षिण ध्रुव हो गया। देखो ये उत्तरी शीत कटिबंध है, उत्तरी शीत कटिबंध, इसको याद रखिएगा। नीचे का जो है ना एकदम शीत, शीत वाला, मतलब कि एकदम ठंडा रहता है, फ्रीज जोन होता है। और ये हमारा इक्वेटर हो गया जिसको हम विषुवत वृत्त कहते हैं, ये जीरो डिग्री है। उसके बाद ये इसके ऊपर जो है हमारा उष्ण कटिबंध आता है। उष्ण कटिबंध का मतलब है कि यहाँ पे बहुत गर्मी पड़ती है, जैसे ये साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में है। और ये भी हमारा आता है मकर रेखा, मकर रेखा जो आता है हमारा ये भी साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में है। उसके बाद ये आता है दक्षिण शीतोष्ण कटिबंध, इन दोनों के बीच में पाए जाते हैं ये सारे। और ये वाला हमारा जो फ्रिज जोन है ना, इसको याद रखिए कि इसको साढ़े छाछठ डिग्री डिग्री से हम डिनोट करते हैं, और जिस, जिस डायरेक्शन में होता है उस डायरेक्शन से हम इसको डिनोट करते हैं, मतलब कि ऐसे लिख देते हैं उत्तर दक्षिण। महत्वपूर्ण अक्षांश देखते हैं हम अब। विषुवत वृत्त जो है ये जीरो डिग्री है। उत्तर ध्रुव कौन है, अभी मैंने आपको बताया था नब्बे डिग्री उत्तर हो गया। दक्षिण ध्रुव कौन है, नब्बे डिग्री दक्षिण हो गया। इसके अतिरिक्त चार महत्वपूर्ण अक्षांश रेखाएं और भी हैं। चार महत्वपूर्ण कौन सी, यही कर्क रेखा और अपनी मकर रेखा। इस सबसे पहले उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा, ये साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में है। फिर उसके बाद दूसरे में आते हैं दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में होती है। उसके बाद विषुवत वृत्त के साढ़े छाछठ डिग्री उत्तर में उत्तर ध्रुव वृत्त। उसके बाद चौथे पे आते हैं हमारे विषुवत रेखा साढ़े छाछठ डिग्री दक्षिण में दक्षिणी ध्रुव वृत्त, अभी मैंने आपको दिखाया था, तो इस, इसे हमें भूलना नहीं है। पृथ्वी के ताप कटिबंध देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट, कर्क रेखा एवं मकर रेखा के बीच सभी अक्षांशों पर सूर्य वर्ष में एक बार दोपहर में सिर के ठीक ऊपर होता है। कर्क रेखा हो गई, देखो हमारा ये कर्क रेखा मान लो, ये हमारा मकर रेखा हो गया, तो सूर्य का जो प्रकाश होता है ये हमारा देखो हो गया सूर्य, इसका जो प्रकाश है ना एक बार मतलब वर्ष में जो एक बार है दोपहर में सिर मतलब सिर हमारा जो है उसके ठीक ऊपर होता है, इसलिए इस क्षेत्र में सबसे अधिक उष्मा होती है, यानी बहुत ही ज़्यादा गर्मी पड़ती है। इसे उष्ण कटिबंध कहा जाता है। इसको क्या बोलते हैं हम? उष्ण कटिबंध कहा जाता है। कर्क रेखा तथा मकर रेखा के बाद किसी भी अक्षांश पर दोपहर का सूर्य कभी भी सिर के ऊपर नहीं होता है। ध्रुव की तरफ सूर्य की किरणें तिरछी होती जाती हैं। जैसे जैसे हम ध्रुव की ध्रुव की तरफ बढ़ते हैं ना, सूर्य की किरणें जो होती है तिरछी होती जाती है, सीधी नहीं पड़ती, और फिर उसके बाद ठंडा होता जाता है। इस प्रकार उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा एवं उत्तर ध्रुव वृत्त में दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा, दक्षिण ध्रुव वृत्त के बीच वाले क्षेत्र का तापमान मध्यम रहता है, इसलिए इन्हें क्या बोलते हैं? शीतोष्ण कटिबंध, शीतोष्ण कटिबंध कहा जाता है, याद रखिएगा। अब यहाँ पे हल्का मतलब हल्का ठंडा होता है, लेकिन जब आप फ्रिज जोन की बात आएगी ना, तो अब इसको देखो, फ्रिज जोन मैंने आपको अभी दिखाया था। उत्तरी उत्तरी गोलार्ध में उत्तर ध्रुव वृत्त एवं उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण ध्रुव वृत्त एवं दक्षिणी ध्रुव के बीच के क्षेत्र में ठंड बहुत ही ज्यादा होती है, जिसको हम फ्रिज जोन कहते हैं, क्योंकि यहाँ सूर्य क्षितिज से ज्यादा ऊपर नहीं आ पाता। मतलब कि मान लो ये सूर्य का प्रकाश हो गया, ये हमारा ये हो गया, इस पूरा ऊपर ध्यान से तो आ नहीं पाता है, इसलिए क्या हो गया हमारा शीत कटिबंध हो गया, शीत कटिबंध। अब हम देशांतर देखते हैं। देशांतर क्या होता है? देशांतर वो चीज होता है किसी स्थान की स्थिति के बताने के लिए उस स्थान के अक्षांश के अतिरिक्त कुछ और जानकारियों की आवश्यकता भी होती है। आप देख सकते हैं कि प्रशांत महासागर में स्थित टोगा द्वीप, हिंद महासागर में स्थित मॉरिशस द्वीप एक ही अक्षांश में यानी 20 डिग्री दक्षिण में स्थित है। उनकी सही स्थिति जानने के लिए यह पता करना होगा कि उत्तर ध्रुव को दक्षिण ध्रुव से जोड़ने वाली संदर्भ रेखा से पूर्व या पश्चिम की ओर इन स्थानों की दूरी कितनी है। मतलब कि स्थानों की दूरी वगैरह हो गई, इसको इसके लिए हमें किसकी जरूरत पड़ती है? देशांतर की। इस संदर्भ में रेखाओं को देशांतरी यामोत्तर कहते हैं। क्या बोलते हैं? देशांतरी यामोत्तर कहते हैं। तथा उनके बीच की दूरी को देशांतर के अंशों में मापा जाता है। मतलब कि उनकी जो दूर की दूरी होती है ना, उनको हम किसमें मापते हैं? देशांतर के अंशों में मापते हैं। प्रत्येक अंश को मिनट में तथा मिनट को सेकंड में, याद रखिएगा, प्रत्येक अंश को मिनट में, फिर मिनट को हम सेकंड में बांटते हैं। ये अर्धवृत्त है, ये क्या पे है? अर्धवृत्त है। इन उनके बीच की दूरी ध्रुवों की तरफ बढ़ने पर घटती जाती है। उनकी जो, जो बीच की दूरी है ध्रुव की तरफ जब हम बढ़ते हैं तो ये घटती जाती है एवं ध्रुवों पर शून्य हो जाती है, फिर ध्रुव पे पहुंचते ही वो शून्य हो जाती है। जहाँ सभी देशांतरी यामोत्तर आपस में मिलती है, जहाँ पे सभी देशांतरी यामोत्तर जो होती है ना वो आपस में मिल जाती हैं। अब अक्षांश, अक्षांश देखो ये क्या है, ये रेखाओं से भिन्न सभी देशांतरी यामोत्तर की लंबाई समान होती, इसलिए इन्हें सिर्फ मुख्य संख्याओं में व्यक्त करना कठिन था। तब सभी देशों ने निश्चय किया कि ग्रीनविच जो है, जहां ब्रिटिश राजकीय वेधशाला स्थित है, से गुजरने वाली यामोत्तर से पूर्व और पश्चिम की ओर गिनती शुरू की जाए। इस यामोत्तर को प्रमुख यामोत्तर कहते हैं। इसको क्या बोलते हैं? प्रमुख यामोत्तर कहते हैं। ये ग्रीनविच कहाँ पे है? ये ब्रिटिश में है। ये राजकीय वेधशाला यहाँ पे स्थित है। इसका मान जीरो, देखो इसका मान क्या है? जीरो डिग्री देशांतर है, मतलब कि शून्य अंश देशांतर है, जहां से 180 डिग्री पूर्व या 180 पश्चिम तक गणना हम कर सकते हैं। प्रमुख यामोत्तर तथा 180, देखो प्रमुख यामोत्तर जो हो गई ना 180 डिग्री यामोत्तर मिलकर पृथ्वी को दो समान भागों, पूर्वी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध में विभक्त करती है। इसलिए किसी स्थान के देशांतर के आगे पूर्व के लिए अक्षर पू लिखा होता है तथा पश्चिम के लिए प लिखा होता है, हम उपयोग करते हैं। यह जानना रोचक होगा कि 180 पूर्व और 180 पश्चिम यामोत्तर एक ही रेखा पर स्थित है। अब ग्लोब पर देखो, हम ग्लोब पर देखते हैं। अब ग्लोब पर अक्षांश रेखाओं एवं देशांतरी यामोत्तर के द्वारा बनी ग्रिड को देखिए। ये देखो, ये ग्लोब है हमारा, ये हमारा रेखा बना हुआ है। ये हमारा देखो, पहले आप ये देख लो, ये प्रमुख यामोत्तर हो गया, ये हमारा विषुवत वृत्त इसको दो भागों में बांट रहा है। अब इसमें बात कर रहा है कि अगर आपको किसी स्थान के बारे में पता हो तो उस स्थान का पता लगाओ। उदाहरण के लिए असम में धुबरी, असम में जो धुबरी है ना वो किस पे है, वो किस पे है? 26 डिग्री, देखो 26 डिग्री उत्तरी में है अक्षांश पे, और नब एवं 90 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित है। अब उस बिंदु को देखो जहां ये दोनों रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं, यह बिंदु धुबरी को सही स्थिति होगी। जहां पे ये लोग काटी काटती होंगी एक दूसरे को, वही बिंदु धुबरी की सही स्थिति होगी। इसको समझने के लिए कागज पर समान दूरी वाली क्षैतिज तथा ऊर्ध्वाधर रेखा खींचिए। ऊर्ध्वाधर रेखाओं को संख्या एक दो तीन चार तथा क्षैतिज रेखाओं को क ख ग घ अंग में अक्षरों में व्यक्त करिए। जिन बिंदुओं पर ये ऊर्ध्वाधर क्षैतिज रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं वहां से कुछ छोटे वृत्त खींचिए। इन छोटे वृत्तों को अ ब स तथा ध नामों से व्यक्त कीजिए। मान लीजिए कि ऊर्ध्वाधर रेखाएं एवं पूर्व पूर्व देशांतर एवं क्षैतिज रेखाएं उत्तरी अक्षांश को व्यक्त करती हैं। आप देखेंगे कि वृत्त अ ख डिग्री उत्तरी अक्षांश तथा एक डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित है। अब देखो हम देशांतर और समय के बारे में देख लेते हैं, यहाँ से जो बनते हैं क्वेश्चंस। देशांतर और समय, समय को मापने का सबसे अच्छा साधन पृथ्वी, चंद्रमा एवं ग्रहों की गति। अभी हमने देखा था ध्रुव तारों वाला, जैसे कि वो लोग क्या करते थे, दिशा का निर्धारण करते थे। सूर्योदय एवं सूर्यास्त प्रतिदिन, देखो सूर्योदय हमेशा डेली मॉर्निंग में सुबह होता है, सूर्यास्त फिर शाम को हो जाता है। अतः स्वाभाविक ही है कि पूरे विश्व में समय निर्धारण का सबसे अच्छा साधन है। मतलब कि स्वाभाविक है कि मतलब कि अगर हम कोई भी विश्व हो गया, कहीं पे भी किसी भी जगह पे, एनी कंट्रीज में, तो हम क्या कर सकते हैं, मतलब कि इसी हिसाब से मतलब निर्धारण करते हैं ना समय का, कि सुबह जैसे सूर्योदय होता है सुबह हो गया, सूर्यास्त हो रहा है तो शाम हो गया। स्थानीय समय का अनुमान सूर्य के द्वारा बनाने वाली परछाई से लगाया जा सकता है, जो दोपहर में सबसे छोटी एवं सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय सबसे लंबी होती है। देखो पता है स्थानीय लोग जैसे हो गए, जैसे बहुत हमारे जो दादा दादी हो गए या फिर बहुत बड़े लोग, वो लोग पता है आपको टाइम देख के अगर दोपहर में हो रहा है ना तो वो सूर्य की तरफ देख लेंगे या फिर ऐसे देख के बता देंगे कि कितना टाइम हो रहा है, दोपहर का बारह बज रहा है तो हाँ एग्जैक्ट वही होगा, दो चार मिनट इधर उधर हो जाता है या फिर पाँच दस मिनट, लेकिन उन्हें आइडिया हो चुका है। तो ये मतलब कि उस टाइम पे लोग एज्यूम करते थे ऐसे। ग्रीनविच पर स्थिति स्थित प्रमुख यामोत्तर पर सूर्य जिस समय आकाश के सबसे ऊंचे बिंदु पर होगा उस समय यामोत्तर पर स्थित सभी स्थानों पर दोपहर होगी। चूंकि पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है। पृथ्वी याद रखिएगा, आपसे पहला क्वेश्चन यही पूछ लेगा, पृथ्वी कैसे चक्कर लगाती है? पश्चिम से पूर्व लगाती है, पश्चिम से पूर्व लगाती है। अतः वे स्थान जो ग्रीनविच के पूर्व में है उनका समय ग्रीनविच समय से आगे होता है। वे स्थान जो ग्रीनविच के पूर्व में है उनका समय ग्रीनविच से मतलब आगे होता है, और जो पश्चिम में है उनका समय पीछे होता है। समय के अंतर की दर की गणना निम्नलिखित विधि से की जाती है। देखो कैसे करते हैं हम लोग। सबसे देखो, पृथ्वी लगभग 24 घंटे में अपने अक्ष पर 360 डिग्री घूमती है। उसके बाद एक घंटे में 15 डिग्री यानी 4 मिनट में एक डिग्री घूमती है। 4 मिनट में कितने घूमती है? एक डिग्री घूमती है। इस प्रकार जब ग्रीनविच में दोपहर के 12 बजते हैं, देखो आपसे क्वेश्चन दे देता लगाने के लिए, जब ग्रीनविच में दोपहर के पार, मतलब कि 12 बजते हैं तब ग्रीनविच से पंद्रह पंद्रह डिग्री पूर्व, देखो 15 डिग्री पूर्व का समय कितना होगा? 15 का पहले आप इसमें गुणा कर लोगे चार, साठ हो गया, साठ मिनट, अर्थात ग्रीनविच के समय से एक घंटा आगे, अर्थात दोपहर के एक में एक बजा होगा। लेकिन ग्रीनविच से 15 डिग्री पश्चिम का समय ग्रीनविच से अब पीछे की बात होगा, पश्चिम का पीछा हो, पीछे होता है, वहां सुबह के 11 बजे होंगे। इसी प्रकार जब ग्रीनविच पर दोपहर के 12 बजे होंगे उस समय 180 डिग्री पर मध्य रात्रि होगी। किसी भी देखो किसी भी स्थान पर जब सूर्य आकाश में अपने उच्चतम बिंदु पर होता है दोपहर में, उस समय घड़ी में दिन के 12 बजते हैं। इस प्रकार घड़ी के द्वारा दिखाया गया समय उस स्थान का स्थानीय समय होगा। आप देख सकते हैं कि दिए गए देशांतरी यामोत्तर पर सभी स्थानों का स्थानीय समय समान है। हम मान, मानक समय क्यों लेते हैं? मानक समय को क्यों लेते हैं? मानक समय को हम इसलिए लेते हैं क्योंकि हमारा वही टाइम है, एग्जैक्ट टाइम उसी से निर्धारण करते हैं। अलग अलग यामोत्तर पर स्थित स्थानों के स्थानीय समय में अंतर होता है। जैसे एग्जाम्पल आप, आप अपने देश का ले लो, गुजरात और अरुणाचल प्रदेश में दो घंटे का अंतर होता है, हमेशा दो घंटे का अंतर होता है सूर्योदय और सूर्यास्त का। उदाहरण के लिए बहुत से देशांतरों से होकर गुजरने वाले रेलगाड़ियों के लिए समय सारणी तैयार करना कठिन होगा। भारत में गुजरात के द्वारका तथा असम के डिब्रूगढ़ के स्थानीय समय में लगभग एक घंटा पैंतालीस मिनट का अंतर होगा। इसलिए यह आवश्यक है देश के मध्य भाग से होकर गुजरने वाले किसी यामोत्तर के स्थानीय समय को देश का मानक समय माना जाता है। इसे यामोत्तर रेखा या स्थानीय समय को पूरे देश का मानक समय माना जाता है। अब देखो भारत की बात आपसे पूछ लेगा, भारत में साढ़े बयासी डिग्री या फिर साढ़े बयासी डिग्री पूर्व को मानक यामोत्तर माना गया है। याद रखिएगा साढ़े बयासी डिग्री को पूर्व का इसको क्या माना गया है? मानक यामोत्तर माना गया है। इस यामोत्तर के स्थानीय समय को पूरे देश का मानक समय माना जाता है। इसे भारतीय मानक समय के नाम से भी जाना जाता है। देखो कबीर जो है भोपाल के निकट एक छोटे से नगर में रहता है। वो अपने मित्र आलोक से कहता है कि वो लोग आज रात्रि नहीं सो पाएंगे। भारत व इंग्लैंड के बीच क्रिकेट मैच लंदन में दो बजे अपराह्न यानी दोपहर में शुरू होगा। अर्थात भारत के समयानुसार मैच शाम साढ़े सात बजे शुरू होगा और वहीं इंग्लैंड में कितना टाइम हो रहा है वो बारह, वहाँ पे दो बजे शुरू होगा, दोपहर में शुरू होगा। आप जानते हैं कि भारत एवं इंग्लैंड के बीच समय में क्या अंतर है। अब आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में, इसको जरूर बताइएगा।
भारत भारत ग्रीनविच के पूर्व, देखो भारत ग्रीनविच के पूर्व में है, याद रखिएगा, साढ़े बयासी डिग्री में स्थित है। यहाँ का समय ग्रीनविच समय से साढ़े पाँच घंटा आगे है, पाँच घंटा तीन मिनट। आपसे क्वेश्चन आपसे नॉर्मल ये पूछ लेगा कि मतलब कि ग्रीनविच से भारत का कंपेयर करें टाइम का तो कितना आगे है, तो साढ़े पाँच घंटा आगे है। इसलिए जब लंदन में दो बजे होंगे तब भारत में साढ़े सात बजे होंगे। कुछ देशों का देशांतरी विस्तार अधिक होता है जिसके कारण वहाँ एक से अधिक मानक समय अपनाए जाते हैं। उदाहरण के लिए रूस में ये देखो आपसे कुछ मतलब कि कुछ देश जो होता है उसका देशांतरी विस्तार बहुत ही ज़्यादा होता है। जैसे कि रूस हो गया, सबसे ज़्यादा सबसे लार्जेस्ट कंट्री में आता है, तो वहाँ पे कितना माना गया है, ग्यारह मानक समयों को अपनाया गया है, ग्यारह मानक समय। पृथ्वी को एक छोटे लंबे मतलब एक एक घंटे वाले चौबीस समय क्षेत्रों में बांटा गया है। आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है, पृथ्वी को एक एक घंटे वाले चौबीस समय क्षेत्रों में बांटा गया है। इस प्रकार प्रत्येक मतलब कि प्रत्येक समय क्षेत्र पंद्रह डिग्री देशांतर तक क्षेत्र को घेरता है। अब हम इस चैप्टर से बनने वाले सारे क्वेश्चंस को देखते हैं। पहला जो क्वेश्चन है वो दिया हुआ है विषुवत वृत्त। विषुवत वृत्त के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया है विषुवत वृत्त जो है जीरो डिग्री अक्षांश को प्रदर्शित करता है। देखो ये तो हमने देखा सही है। उसके बाद विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर जाने पर अक्षांशों का आकार जो है वो घटता जाता है, ये भी हमने देखा था। विषुवत वृत्त उत्तर दक्षिण की कोरी दूरी की माप को देशांतर कहते हैं, ये गलत है। इसमें पहला और दूसरा सही है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ये होगा, पहला और दूसरा जो है वो सही है। इसमें दिया हुआ सूची एक को सूची दो से मिलाना है। कर्क रेखा किस तरफ था? कर्क रेखा हमने देखा था उत्तर की तरफ था, ये हमारा उत्तर की तरफ था ना इधर साइड, तो ये साढ़े तेईस डिग्री उत्तर की तरफ। ये दूसरा हमारा हो गया मकर रेखा दक्षिण की तरफ इस तरफ था, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण की तरफ हो गया, तो ये हमारा तीसरा हो गया। अब ये हमारा सी है उत्तर ध्रुव वृत्त, ये उत्तर ध्रुव वृत्त कहाँ था? तो ये उत्तर में ही तो था, तो ये हमारा चौथा हो गया। दक्षिण ध्रुव वृत्त ये कहाँ पे था? तो दक्षिण में हो गया, तो इसका राइट आंसर हमारा क्या होगा? ऑप्शन सी, ऑप्शन सी हमारा इसका राइट आंसर होगा। अगला हमारा जो क्वेश्चन नीचे दिए गए युग्म में कौन सा सुमेलित नहीं है। देखो अभी आपसे क्वेश्चन अभी मैंने आपको कराया था, इसमें बताना है कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है, मैं गलत बता। कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच, देखो कर्क रेखा और मकर रेखा का बीच हमने एक बताया शीत कटिबंध तो है नहीं, हमारा शीत फ्रीज जोन जो होता है शीत कटिबंध तो एकदम ऊपर होता है। कर्क रेखा और विषुवत वृत्त के बीच का शीतोष्ण, शीतोष्ण की बात ही नहीं है। दक्षिणी ध्रुव वृत्त एवं देखो और दक्षिणी ध्रुव के बीच का क्षेत्र उष्ण कटिबंध, ये भी गलत, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। अगला हमारा जो क्वेश्चन दिया, नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। विषुवत वृत्त से ध्रुवों तक स्थिति सभी समांतर वृत्तों को अक्षांश वृत्त कहते हैं, ये तो सही है। सभी अक्षांश रेखाओं का आकार एक समान रहता है, अभी हमने देखा था एक आकार मतलब समान नहीं रहता, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए होगा, पहला बस सही है। अगला हमारा जो क्वेश्चन है वो दिया, उत्तर ध्रुव से दक्षिण ध्रुव को जोड़ने वाली संदर्भ रेखा को क्या कहते हैं हम लोग? इसको देशांतरी यामोत्तर रेखा ही तो कहते हैं, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन हमारा बी हुआ। अगला हमारा जो क्वेश्चन है वो दिया है किसी स्थान का मानक समय निर्धारित करने का आधार क्या होता है, तो क्या आधार होता है? तो प्रमुख यामोत्तर, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हुआ, राइट आंसर इसका ऑप्शन बी हुआ।
अगला है निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? प्रमुख यामोत्तर तथा 180 डिग्री यामोत्तर मिलकर पृथ्वी को समान भागों में पूर्वी गोलार्ध एवं पश्चिमी गोलार्ध में विभक्त करते हैं। ये तो हमने देखा था, सही है। 180 डिग्री पूर्व एवं 180 डिग्री पश्चिम यामोत्तर एक ही रेखा पर स्थित है, तो ये भी सही है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, पहला दूसरा दोनों सही है। अगला है नीचे दिए कथन को मिला बताना है, मतलब कथन और कारण दिया बताना क्या सही है। देखो ग्रीनविच से पूर्व के स्थान का समय ग्रीनविच समय से आगे होता है तथा पश्चिम के स्थानों का समय जो है वो पीछे होता है। अभी हमने देखा था पूर्व का समय आगे पश्चिम का पीछे। पृथ्वी अपने काल्पनिक अक्ष पर पूर्व से पश्चिम, देखो यार अभी मैंने आपको बताया था पूर्व से पश्चिम नहीं, ये पश्चिम से पूर्व घूमती है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन हमारा सी होगा, ए सही है और आर गलत है। अगला क्वेश्चन है पृथ्वी को अपने अक्ष पर एक डिग्री घूमने में कितना समय लगता है? तो चार मिनट का समय लगता है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला क्वेश्चन है यदि कोई स्थान ग्रीनविच से 20 डिग्री पूर्व में स्थित है तब ग्रीनविच और उस स्थान के समय में कितना अंतर होता है? तो कितना होता है? एक घंटा बीस मिनट। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला है भारत के किस यामोत्तर देशांतर रेखा के स्थानीय समय को भारत का मानक समय माना जाता है? तो हमारा कौन सा था? साढ़े बयासी डिग्री पूर्व को माना जाता है, साढ़े बयासी डिग्री पूर्व को। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला है भारत का मानक समय ग्रीनविच समय से कितना आगे या पीछे है? तो कितना आगे या पीछे आपसे पूछ, कुछ भी पूछ सकता है, तो साढ़े पाँच घंटा आगे है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है। तो फिर मैंने आपको क्वेश्चंस भी करा दिया। मैं आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ कि अभी मैं नोट्स बना रही हूँ, मतलब ज्योग्राफी हिस्ट्री एसएसटी का मैं पूरा नोट्स बनाऊंगी और सारे चैप्टर वाइज क्वेश्चंस भी दूंगी और इस साल जो आए हैं उसको भी दूंगी और पूरे फैक्ट भी आपको दूंगी। तो उस नोट्स की जो प्राइस होगी वो इक्कीस रुपये होगी। अगर आप लोग को नोट्स चाहिए तो ज़रूर से कॉमेंट बॉक्स में कराइए, बताइएगा, फिर मैं आपको अपना व्हाट्सअप नंबर शेयर करूँगी। तो वीडियोज़ पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को शेयर सब्सक्राइब करिएगा।